Hello friends, welcome to centre study. आज हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे अपना चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के थर्टी क्वेश्चंस। ये पेपर वन की हम बात कर रहे हैं जो 21 दिसंबर 2021 को ऑनलाइन पेपर हुआ था। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने cdp। सबसे पहला क्वेश्चन है, विकास डैश है एक आयामी, एक दिशाई में बदलाव किया जा सकता है या अनुवांशिकता द्वारा पूर्ण रूप से पूर्व निर्धारित। तो development is unidimensional, unidirectional, modifiable या टोटली जेनेरिकली प्री प्रोग्राम। तो दोस्तों जो डेवलपमेंट होता है वो होता है आपका modifiable. Option number third is the correct option. अब यहाँ पर हम डेवलपमेंट से कुछ रिलेटेड फैक्ट जानते हैं। डेवलपमेंट जो होता है वो हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का प्रोडक्ट होता है। डेवलपमेंट मल्टी डायमेंशनल होता है और कंटिन्यूस चलने वाला प्रोसेस होता है। तो डेवलपमेंट इज कंटिन्यूस प्रोसेस जो कि जाता है वूम से टूम तक। तो ये क्वेश्चन आया हुआ भी है कि वूम से टूम तक जो होता है वो आपका डेवलपमेंट कहलाता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Which of the following is definitely predetermined by genetics heredity? इनमें से कौन सा पूर्ण अनुवांशिक, अनुवांशिकी द्वारा पूर्व निर्धारित होता है? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। Choice of friends, colour of eye, academic success, interest is interest in studies. तो दोस्तों जो जेनेटिकली या हेरिडिटी से जो आता है वो आपका होता है फिजिकल करेक्टर जो होते हैं, तो उसमें आपका कलर ऑफ द आई है ऑप्शन नंबर टू। हेरिडिटी से एक जनरेशन, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जो करेक्टर ट्रांसमिट होते हैं या जाते हैं उसी को कहते हैं हम हेरिडिटी। क्वेश्चन नंबर थ्री में dash refer to the learning that children undergo when they enter social institution such as school. सीखने की वे प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसमें बच्चे स्कूल जैसी सामाजिक संस्थाओं में प्रवेश करके सीखते हैं? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। Maturation, passive socialisation, primary socialisation या सेकेंडरी सोशलाइजेशन। तो दोस्तों जहाँ पर स्कूल की बात आई है वहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट, यानी कि सेकेंडरी सोशलाइजेशन है। प्राइमरी प्राइमरी जो सोशलाइजेशन होता है वो आपका होता है घर में यानी कि फैमिली में, और जो स्कूल है वो सेकेंडरी सोशलाइजेशन है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। कोलबर्ग की थ्योरी हर, हर बार पेपर में, हर 2021 के हर पेपर में पूछी गई है, तो कोलबर्ग थ्योरी को आप बहुत अच्छे से डीप में पढ़ेंगे। In Kohlberg moral development theory stage 3 at level 2 conventional morality is refer to as. Kohlberg के भौतिक विकास सिद्धांत में दूसरे स्तर पारंपरिक नैतिक की तीसरी अवस्था को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने ये हैं और फिर इंग्लिश के ऑप्शन में चलते हैं हम। The obedience and punishment orientation, good boy good ball good boy good girl orientation, the law and order orientation, the the social contracts and individual right orientation. दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सेकंड है, यानी कि good girl good boy and good girl orientation कहलाता है ये, ऑप्शन नंबर 2। अब यहाँ पर हम कोलबर्ग की थ्योरी को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, तो मैं आपको यहाँ पढ़ा देता हूँ। सबसे पहला जो लेवल 1 होता है, जिसको हम लेवल 1 के नाम से जानते हैं, वो कहलाता है pre conventional level, pre conventional level, pre conventional level. इसमें दो स्टेज आती है। पहली स्टेज जो है वो स्टेज 1 कहलाती है और दूसरी स्टेज 2 कहलाती है। पहली जो होती है punishment and obedient, obedience orientation कहलाती है, पनिशमेंट एंड, पनिशमेंट एंड और ओबीडियंस, और दूसरी जो कहलाती है instrumental relativist orientation, instrumental, instrumental relativist obedience. उसके बाद लेवल 2 आता है जिसमें कन्वेंशनल लेवल है, जिसमें स्टेज 3 की तो हमने यहाँ बात कर ही ली है। तो स्टेज 2, लेवल 2, यहाँ लेवल 2 की बात कर रहे हैं। लेवल 2 में आएगा आपका कन्वेंशनल लेवल, कन्वेंशनल लेवल। और इसमें क्या आएगा आपका स्टेज थ्री, जिसमें अच्छा लड़का अच्छी लड़की यानी कि गुड गुड बॉय और नाइस गर्ल भी कह देते हैं या गुड गर्ल कह देते हैं। और दूसरा जो है चौथी स्टेज जो है stage four law and order orientation होती है, लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन। इसके बाद जो आपका लेवल थ्री है, लेवल थ्री में आता है आपका पोस्ट कन्वेंशनल लेवल थ्री, यानी कि लेवल थ्री होता है आपका post conventional level, post conventional level ये होता है लेवल थ्री। और इसमें भी दो आ जाती है आपकी। पहला होता है आपका stage five social contract, social contract ये स्टेज फाइव है। और स्टेज सिक्स होती है universal ethical principle, universal universal ethical universal ethical principle. तो ये होती है छठी स्टेज। टोटल छः स्टेज और तीन लेवल होते हैं, तो ये आप याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। इन जीन पियाजे theory, creation of new schema on account of inability to understand the environment with the existing schema is known as. Jean पियाजे के सिद्धांत में वर्तमान स्कीमा द्वारा परिवेश को समझ पाने की असमर्थता के कारण एक नई स्कीमा की रचना क्या कहलाती है? दोस्तों क्वेश्चन ये कह रहा है कि कोई जो पहले से ही कोई चीज़ दिमाग में फिट है यानी कि स्कीमा में फिट है, एग्जिस्टिंग स्कीमा में, और वो समझ नहीं पा रहा है या अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा है, तो नई जो स्कीमा आएगी या न्यू क्रिएशन जो आएगा वो क्या कहलाएगा? एकोमोडेशन, एसिमिलेशन, अडेप्टेशन या ऑर्गेनाइजेशन। तो दोस्तों हम उसको कहेंगे ऑप्शन नंबर वन अकोमोडेशन, जिसको हम कहेंगे हिंदी में समायोजन। एसिमिलेशन क्या होता है? एसिमिलेशन में एक प्रोसेस है जिसमें कोई भी जो एग्जिस्टिंग स्कीमा है यानी कि जो पहले से स्कीमा है उसी में कुछ चेंज किए बिना कुछ नया एडप्ट कर लेना, कोई नई चीज़ को एडप्ट कर लेना पुरानी को चेंज किए बिना। लेकिन एकोमोडेशन में क्या होता है? एकोमोडेशन में process of changing an existing schema यानी कि जो पहले से एग्जिस्ट स्कीमा है उसको चेंज कर देना और creating a new one because new information doesn't fit doesn't fit the schema one already has, यानी कि जो पहले से स्कीमा ऑलरेडी फिट है उसमें वाली इंफॉर्मेशन फिट नहीं कर पाएगी, इसलिए इसको कहते हैं हम एकोमोडेशन।
अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे, डैश इज द कॉन्सेप्ट या framework that organise and interpret information. पियाजे के अनुसार कौन सा संप्रत्यय या कार्य रूप सूचना को संगठित और प्रतिपादित करता है? Expository model, schema, advance organiser या सेंसरी रजिस्टर। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सेकंड है, जिसको हम कहेंगे स्कीमा। स्कीमा होता क्या है, स्कीमा की हम बात कर रहे हैं तो the mental network that children form in their mind is known as schema. The mental network that children form in their mind is known as schema, यानी कि वो मेंटल नेटवर्क या वो चीज़ों का नेटवर्क जो बच्चा अपने दिमाग में फॉर्म क्रिएट कर रहा है, बना रहा है, वो कहलाता है स्कीमा। क्वेश्चन नंबर सेवन में चलते हैं। Rashmi use a variety of task to cater the different learning potential of learner in her class and often make group of facilitate peer learning. Which of the following theory support her actions? Rashmi अपनी कक्षा में विद्यार्थियों, विद्यार्थियों के सीखने की क्षमता को ध्यान में रखकर विभिन्न प्रकार के कार्यकलापों का उपयोग करती है और सहपाठियों द्वारा अधिगम को बढ़ावा देने के लिए समूह भी बनाती है। निम्नलिखित में से इसका सम, निम्नलिखित में से कौन सा इसका समर्थन करता है? सिगमंड फ्रायड साइकोसेक्सुअल थ्योरी या लेव वाइगोत्स्की सोशल सोशो कल्चर थ्योरी या Lawrence Kohlberg moral development theory या B F Skinner behaviourist behaviouristic theory. तो दोस्तों ये जो है ये आपका, अ, ग्रुप बना रही है। यहाँ पर इस क्वेश्चन में ये बोला गया है कि ग्रुप बना रहे हैं और ग्रुप में that means वहाँ पर सोशली इंटरेक्ट हो रहे हैं। तो ये जो कनेक्टेड है वो आपका सोशो कल्चर थ्योरी से रिलेटेड है जो लेव वाइगोत्स्की ने दी थी। और ये जो थ्योरीज हैं ये थ्योरीज के नाम भी पेपर में पूछे जाते हैं कि सिगमंड फ्रॉइड ने कौन सी थ्योरी दी, लेव वाइगोत्स्की ने कौन सी थ्योरी दी, कोलबर्ग ने कौन सी थ्योरी दी या स्किनर ने कौन सी थ्योरी दी। तो ये थ्योरी भी आप लिख के रख लें, इससे पेपर में एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Which of the following is not an example of scaffolding by the teacher? इस, इनमें से कौन सा अध्यापक द्वारा पाड़ का उदाहरण नहीं है? अब कौन सा नहीं है, ये चार ऑप्शन है। स्कैफोल्डिंग का मतलब क्या होता है? वो टेम्परेरी हेल्प जो कोई टीचर या कोई भी किसी को देता है, टेम्परेरी हेल्प शॉर्ट टर्म के लिए, उसको बोलते हैं स्कैफोल्डिंग। जैसे कोई साइकिल चलाता है, कोई बच्चा साइकिल चलाना जब सीखता है तो उसको टेम्परेरी हेल्प दी जाती है, उसको पीछे से पकड़ा जाता है ताकि उसको लगे कि हमें यहाँ पे हेल्प सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन बाद में छोड़ दिया जाता है। तो वो एक तरीके से वो टेम्परेरी हेल्प कुछ टाइम के लिए दी जाती है, फिर बच्चा खुद सीख जाता है।
तो वो कौन सी नहीं है? Model modelling skill of imitation, तो ये तो बिल्कुल ठीक है, ये तो है। रोट मेमोराइजेशन, तो रोट मेमोराइजेशन ये इसके फोल्डिंग का पार्ट नहीं है, यानी कि रेक्टिफिकेशन करवाना। रेक्टिफिकेशन में तो बच्चे की खुद की आ, खुद खुद करेगा, उसमें क्या हेल्प दूसरे की लगेगी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में, which of the following does not, यहाँ पर भी नॉट पूछा गया है, depict appropriate strategy for learning in a constructivism classroom. निम्न में से किस को आ, कौन सी शिक्षा शास्त्रीय पद्धति एक संरचनावादी कक्षा के लिए उपयुक्त नहीं है, या नहीं है पूछा गया है। Encouraging multiple perspective, group collaboration, drill and recall या एक्सपेरिमेंटेशन। दोस्तों यहाँ पे कॉन्ट्रक्ट कंस्ट्रक्टिविज्म की बात चल रही है यहाँ पर, that means कोई चीज़ कंस्ट्रक्ट करना यानी कि बनाना। अब इनकरेजिंग मल्टीपल पर्सपेक्टिव यानी कि अलग अलग तरीक़ों से सोचना या इनकरेज करना उनके बारे में। ग्रुप कोलेब्रेशन में भी अलग अलग आइडियाज़ आते हैं और कंस्ट्रक्ट होते हैं नए आइडियाज़, और एक्सपेरिमेंटेशन में भी नई नई चीज़ें कंस्ट्रक्ट की जाती है। लेकिन ड्रिल एंड रिकॉल का मतलब क्या है, एक तरीके से आपका प्रैक्टिस करा देना और उसको बार बार रिकॉल कराना ताकि बच्चे रट लें उसको, तो यही नहीं है इसका ऑप्शन नंबर थर्ड। अब बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। Who dismissed the idea of general intelligence and defined intelligence in terms of several distinct set of processing operators? निम्न में से किस किसने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा और बुद्धि को अनेक विशेष संसाधन संक्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया है? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। अब इसमें कौन सा ऑप्शन ठीक है? ये मतलब प्रोसेसिंग यहाँ पर क्या है, intelligence in terms of several distinct set of processing operator. तो दोस्तों ये दिया था आपके हावर्ड गार्डनर ने, ऑप्शन नंबर फोर, जिन्होंने उन्होंने अपनी मल्टीपल इंटेलिजेंस जो थ्योरी दी थी उसमें ये बताई है। Question number eleven, in a constructivist classroom emphasis should be place on. एक संरचनावादी कक्षा में निम्न में से किस पर महत्व दिया जाना चाहिए? चार ऑप्शन ये है आपके सामने, summative assessment, formative assessment, singular assessment, या चौथा ऑप्शन है स्टैंडर्डाइज एंड यूनिफॉर्म असेसमेंट। दोस्तों कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम होने के लिए हमें लगातार फॉर्मेटिव असेसमेंट करते रहना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका ठीक हो जाएगा। फॉर्मेटिव असेसमेंट को हम शॉर्ट में एफ ए लिखते हैं।
F A. F A क्या होता है, जब कोई टॉपिक ख़त्म हो जाता है या कोई क्लास के रूप में, क्लास के बाद जब हम कोई टेस्ट लेते हैं या गैप्स का पता लगाते हैं, तो उसके आ, कोई टॉपिक ख़त्म होने पर या कोई चैप्टर ख़त्म होने पर जो हम टेस्ट लेते हैं वही फॉर्मेटिव असेसमेंट का पार्ट होता है। समेटिव असेसमेंट क्या होता है, जब किसी टर्म एंड में या ग्रेडिंग सिस्टम के लिए जब कोई एग्ज़ाम कराया जाता है, जैसे कि आपका जैसे कोई टेंथ क्लास का बच्चा है, अब उसको इलेवेंथ में जाना है तो ग्रेडिंग एग्ज़ाम कराया जाएगा जो फाइनल एग्ज़ाम के नाम से जाना जाता है, जिसको अब समेटिव असेसमेंट के नाम से जाना जाता है। तो उसमें क्या होता है कि बच्चों के मार्क्स दिए जाते हैं, उसके बेसिस पर उनको प्रमोट किया जाता है। अगर बच्चा फेल होता है तो उसको फिर से रिपीट करना पड़ता है टेंथ। तो ये समेटिव असेसमेंट का पार्ट अलग है और फॉर्मेटिव असेसमेंट का पार्ट होता है कि क्लास में ही टॉपिक के बाद या चैप्टर के बाद हम रेगुलर बेसिस पर बच्चे की नॉलेज को चेक करें ताकि बच्चे के लर्निंग गैप्स को पता चल पाए कि वो कहाँ पर सही से सीख नहीं पाया है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। Private speech in Vygotsky theory, Vygotsky सिद्धांत के अनुसार निजी संवाद, चार ऑप्शन आपके सामने ये, is indicative of children egocentrism, hinders children action and behaviour, help children to regulate their behaviour while doing complex task. ये चौथा ऑप्शन है, is an indication that cognition is never internalize. दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर थर्ड है, यानी कि help children to regulate their behaviour while doing complex task. Question number thirteen, dolls and pink dress are usually associated with girls while car and blue dresses are usually associated with boys. This is a demonstration of. लड़कियों को गुलाबी कपड़ों और गुड़ियों से जोड़ा जाता है और लड़कों को नीले कपड़ों व कारों से जोड़ा जाता है। ये किसको दर्शाता है? चार ऑप्शन आपके सामने, gender constancy, gender empowerment, gender diversity या जेंडर स्टीरियोटाइप। दोस्तों जब कोई किसी गर्ल को या किसी मैन को अलग किया जाता है किसी पर्टिकुलर काम से या किसी कलर के बेस पर, तो वो जेंडर स्टीरियोटाइप कहलाता है, जिसको हम जेंडर रूढ़िवादिता कहते हैं। और ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, option number four. Question number fourteen, assertion एक गिवन है, education fail the child when children are expected to reproduce knowledge in more or less same way it was receive. बिल्कुल ठीक इस स्टेटमेंट है ये। रीज़न देखते हैं इसका, reproduction of information is a meaningful indicator of children learning. दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट गलत है, तो पहली सही है, दूसरी आपकी गलत है, और ये ऑप्शन नंबर थर्ड में मिल पा रहा है। Option number third is the correct option. यहाँ पर जो रीज़न जो है वो क्या होना चाहिए था, reproduction of information is not a meaningful indicator of children. यहाँ पर नॉट है, यहाँ पर बोला था इज़ अ मीनिंगफुल, बल्कि है क्या ये, is not a meaningful इंडिके-, is not a meaningful indicator of children learning as it will interpret rote memorization instead of learning. यानी कि ये रट्टाफिकेशन को बढ़ावा देगा ना कि सीखने के बजाय, अगर रीज़न वाली चीज़ के ऊपर आएंगे तो। ये था आपका स्टेटमेंट, मैं हिंदी में दिखा देता हूँ आपको। अब क्वेश्चन नंबर 15 में चलते हैं। What is the role of teacher and student in constructivist classroom? एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापक और छात्रों की क्या भूमिका होती है? दोस्तों यहाँ पर कंस्ट्रक्टिविज्म से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं 2021 के ऑनलाइन एग्ज़ाम जो हुआ था आपका CTET paper. तो आप जो कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी पढ़ेंगे वो बहुत ध्यान डिटेल में और बहुत ध्यान से रीड करेंगे, क्योंकि इससे पेपर में इस बारी भी क्वेश्चन ज़रूर बनेंगे। और इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसका ऑप्शन देखते हैं। Both student and teacher are passive. Passive का मतलब दोनों क्या होने चाहिए, निष्क्रिय, यानी कि दोनों ही बातचीत ना करें, या student are active but teacher are passive, नहीं ये भी गलत है। Both teacher and student are active, बिल्कुल ठीक है। कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम होने के लिए ये चाहिए कि स्टूडेंट भी और टीचर दोनों ही एक्टिव पार्टिसिपेट करें और दोनों ही एक्टिवली, दोनों ही एक्टिव हो। तो option number third is the correct option. दोनों का पैसिव होना या एक का पैसिव होना वो भी गलत है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में। How can a teacher create an inclusive environment for learner from different caste group in classroom? एक कक्षा में अध्यापिका भिन्न जातियों के समूह वाले अधिक अधिगमकर्ताओं के समावेशी वातावरण की रचना कैसे कर सकती है? ये चार ऑप्शन आपके सामने है, चार स्टेटमेंट है, फिर देखते हैं कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। By reflecting on her own stereotype and belief that constant learning experience of children. दोस्तों पहली तो ठीक है statement. Include diversity of learner experience in classroom, ये भी ठीक है, मतलब डाइवर्सिटी, डाइवर्स होना चाहिए ना कि कन्वर्ज हो, कन्वर्स होना चाहिए। Create an institution ethos that has strong emphasis on equality, यानी कि इक्वालिटी के पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए, ये भी ठीक है। Encourage children to adapt existing and standard curriculum. दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत है, यानी कि जो एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड करिकुलम है उसी को अडेप्ट किया जाए, उसमें कोई चेंज ना किया जाए, ऐसे बच्चों को इनकरेज करो। तो ये चौथा स्टेटमेंट गलत है, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा सही है, और ये आपको ऑप्शन नंबर 1 में मिल पा रहा है, ऑप्शन 1 इसका सही हो जाएगा।
Ramnik has a student with visual impairment in her class. In this context, what instructional adaptation should she make in an inclusive classroom? Ramnik की कक्षा में एक दृष्टिबाधित छात्र है। एक समावेशी कक्षा में इस संदर्भ में उसे निर्देशात्मक समायोजन करना चाहिए। चार ऑप्शन आपके सामने ये है। Use a variety of visual presentation. दोस्तों विजुअल जब वो देख ही नहीं पाएगा तो उसके लिए तो नुकसान है, तो ये तो गलत हो जाएगा। Providing lot of print book, अब प्रिंट बुक से भी वो कहाँ देख पाएगा उनको। या making use of textile material such as three dimensional map and chart, ये सही हो जाएगा। या giving lot of small print worksheet, small print worksheet भी देने से बच्चे जो आ, देख नहीं सकता सही से उसको दिक्कत होगी। तो उनके लिए क्या कर सकता है कि जो थ्री डी चार्ट है और मैप जो है, जिससे बच्चा क्या कर पाएगा, उन चार्ट को या उन मैप को टच करके फील कर पाएगा और फिर उनके बीच में डिफरेंस कर पाएगा। तो ये option number three is the correct option. Eighteen में चलते हैं अब। Reena always think of varied solution of any problem give given in the class, this is the characteristic of. Reena कक्षा में दी गई किसी भी समस्या को सुलझाने के लिए अलग अलग तरकीबों के बारे में सोचिए। ये निम्न में से किसका प्रतीक है? मेंटल इम्पेयरमेंट नहीं दोस्तों, ये तो लो कॉम्प्रिहेंशन या कन्वर्जेंट थिंकिंग या डाइवर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट थिंकिंग का मतलब होता है हम सिर्फ एक ही पर्सपेक्टिव में सोचें, ज़्यादा पर्सपेक्टिव में ना सोचें, बल्कि जब वो मल्टीपल या बहुत ज़्यादा सॉल्यूशन के बारे में सोच रही है तो इसका मतलब वो डाइवर्जेंट थिंकर है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही हो जाएगा। अब सारी सोच वाली है वो। राजू राइट 61 एज 16, यानी कि 16 की बजाय इकसठ लिख देता है। Often get confuse between the letter B and D, और बी और डी लेटर में भी कंफ्यूज हो जाता है। These are primary characteristic of dyslexia, autism spectrum disorder, जिसको हम ए एस डी बोलते हैं, या लर्निंग हेल्पलेसनेस या डिसग्राफिया। डिसग्राफिया में तो दोस्तों लिखने से संबंधित प्रॉब्लम होती है, और डिसलेक्सिया जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। डिसलेक्सिया में क्या होता है, बच्चा देखकर पढ़ने में और फिर जब पढ़ने में उसको कठिनाई होगी तो फिर लिखने में भी उसको प्रॉब्लम होगी। तो पढ़ने के साथ साथ लिखने में भी जब प्रॉब्लम क्रिएट होगी तो उसको कहेंगे हम डिसलेक्सिया। अभी दोस्तों एक पिक्चर मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस पिक्चर को आप स्क्रीनशॉट ले लें। इस इससे क्वेश्चन आपका एक पेपर में ज़रूर बनेगा, तो इस पिक्चर को आप स्क्रीनशॉट लेकर बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लें, जिसमें डिसलेक्सिया है, डिसग्राफिया है, ये सारे चीज़ें आपको दे रखी है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बाद 20 क्वेश्चन में चलते हैं। Specially able child children in an inclusive classroom can benefit from setting of individualize goal, competitive ethos, cooperate learning, standard instruction. एक समावेशी कक्षा में विशेष बच्चों को किस प्रकार सहायता मिल सकती है? तो दोस्तों सेटिंग ऑफ इंडिविजुअलाइज गोल होना चाहिए उनके लिए, और उनके भी उनके लिए कोऑपरेटिव लर्निंग होनी चाहिए, यानी कि कोऑपरेटिव लर्निंग उनके लिए ज़रूर करना चाहिए। तो पहला और तीसरा से ठीक हो जाएगा, और पहला और तीसरा ये मिल पा रहा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड में, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 में। How are children understood in a construct constructivist frame. एक संरचनावादी परिप्रेक्ष्य में बच्चों को किस प्रकार समझा जाता है? पैसिव बीइंग, मिनिएचर एडल्ट, या as being born evil who have to be civilise, या as being born with a curiosity to explore the world. तो दुरुस्त जीव के रूप में जिन्हें सभ्य बनाने की ज़रूरत है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही हो जाएगा, यानी कि as being born evil who have to be civilise, जिन्हें हमें सभ्य बनाना की ज़रूरत है। 22 में चलते हैं। Which of the following statement about children failure is correct. बच्चों की असफलता के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। अब देखते हैं कौन सा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Children failure always be attributed to genetic defect. Genetic defect की वजह से वो हमेशा फेल करते हैं। दोस्तों ये तो गलत है, ये बात तो गलत है, सरासर गलत है। जेनेटिक डिफेक्ट की वजह से नहीं। Children failure is a reflection of the system inability to cater to her individualize individual need. दोस्तों ये बिल्कुल ठीक है, यानी कि जो जिस बच्चे को हमें इंडिविजुअल नीड देनी है हम उसको सही से नहीं समझ पाते कि बच्चे को कहाँ पर किस चीज़ की आवश्यकता है। Children whose parent have themselves never been school, यानी कि जो बच्चे जो बच्चों के पेरेंट्स कभी स्कूल नहीं गए वो हमेशा फेल करते हैं, ऐसा भी ऐसा तो नहीं है बिल्कुल भी। Children belonging to marginalise group communities are not capable to achieving academic success, यानी कि जो मार्जिनलाइज बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं, वो कभी भी अचीव नहीं कर पाएंगे सक्सेस। तो ये स्टेटमेंट भी सरासर गलत है। तो पहला जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ठीक है, तो वही इसका सही हो जाएगा। 23, how can a teacher enhance effective learning in her elementary classroom.
एक एक शिक्षिका अपनी प्राथमिक कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को कैसे बढ़ावा दे सकती है? चार ऑप्शन आपके सामने ये है, by drill and practice, by encouraging competition, by connecting the context to the life of the student, या by offering reward to every step in learning. तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है 23 का ऑप्शन हो जाएगा third, by connecting the context to live of the student, यानी कि उनको उनके जो जीवन से कनेक्ट करके, यानी कि रियल लाइफ से जोड़कर हम उसको आसानी से समझा सकते हैं, चीज़ों को इफेक्टिव वे में समझा सकते हैं। 24 में चलते हैं। Anupama, a science teacher often make linkage in in her class with concept studying student are studying in mathematics. This kind of pedagogy. Anupama अपनी कक्षा में विज्ञान पढ़ाते हुए गणित के संपत्तियों के साथ संबंध बनाती है। इस प्रकार का शिक्षा शास्त्र। चार ऑप्शन आपके सामने। Would help in transfer of learning and promote interdisciplinary, would hinder in acquisition. Hinder तो नहीं होगा, हिंडर का मतलब रुकावट होगा, रुकावट तो कभी भी नहीं होगा एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट में। Would hinder learning as would increase student burden, student burden भी नहीं होगा, जबकि वुड प्रमोट मिसकंसेप्शन, मिसकंसेप्शन भी होगा। दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो वन हो जाएगा, would help in transfer of learning and promote interdisciplinary, यानी कि एक सब्जेक्ट दूसरे से कैसे इंटरकनेक्टेड है इससे भी जोड़ पाएगा चीज़ों को, और दूसरी चीज़ ये है कि लर्निंग में हेल्प भी कर पाएगा। अब 25 में चलते हैं। To the information related to the procedure of riding a bike, folding laundry and experience of climbing a tree as a 7 year old is stored in. ये जानकार ये जानकारी किस स्मृति में संगठित होती है? बाइक की सवारी करने की प्रक्रिया, धुले कपड़ों को तय करने की प्रक्रिया, 7 वर्ष की उम्र में एक पेड़ पर चढ़ने का अनुभव। दोस्तों ये जो होता है ये आपका जाता है लॉन्ग टर्म मेमोरी में, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड इसका ठीक हो जाएगा। लॉन्ग टर्म मेमोरी को शॉर्ट में लिख दिया जाता है L T M, long term memory. अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के बाद 26 में। Which of the following statement about understanding of children error is not correct. यहाँ पर not correct पूछा गया दोस्तों। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन बच्चों की त्रुटियों को समझने के लिए सही नहीं है?
अब चार ऑप्शन आपके सामने हैं दोस्तों, इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर वन ही हो जाएगा, यानी कि it help in assigning grade and position to student in class. बाकी सारे सही स्टेटमेंट थे और हमसे गलत पूछा था, था वही हमसे गलत पूछा गया था और गलत था पहला ही। अब बढ़ते हैं सत्ताईस में, which type of motivation is associated with the activities that are enjoyable और सेटिस्फाइंग इन देमसेल्फ, यानी कि किस प्रकार की प्रेरणा उन गतिविधियों से जुड़ी है जो आप अपने आप आनंददायक व संतोषजनक है। Intrinsic, intrinsic motivation, trait motivation, extrinsic, extrinsic motivation या स्टेट मोटिवेशन। तो दोस्तों ये है आपका intrinsic motivation, option number one. Intrinsic motivation क्या होता है? वो मोटिवेशन जो आपको खुद आए, किसी की वजह से ना आए, बल्कि सेल्फ खुद आए। और जैसे कि, अ, बच्चा, कोई बच्चा होता है खुद से पढ़ने बैठ जाता है, उसको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना बोलने की ज़रूरत पड़ती, तो वो इंट्रिंसिक मोटिवेशन है। और कुछ बच्चों को बाहर से बोलना पड़ता है कि बैठो पढ़ने के लिए, तो वो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है, जो बाहर से या दूसरों को देखकर बच्चा पढ़ता है, तो वो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन, एक्सट्रिंसिक। अब अट्ठाईस में चलते हैं। Teacher expectation from her student, शिक्षक, शिक्षिका को अपनी विद्यार्थियों से अपेक्षाएँ या अपेक्षाओं, चार ऑप्शन आपके सामने है। Have significant impact on their learning, should not correlate with. देखो दोस्तों, जब भी एक्सपेक्टेशन होती है टीचर को किसी बच्चों के साथ, तो उससे क्या होता है, सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट पड़ता है उनके लर्निंग के ऊपर। बच्चा ज़्यादा अच्छे से समझ पाता है और ज़्यादा, अ, कोशिश करता है वो ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की और आप अपने टीचर के एक्सपेक्टेशन पर खरा उतरने की। तो पहला ही ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29, वीडियो के सेकंड लास्ट क्वेश्चन में। A child centred classroom can be created by, important question है दोस्तों ये। बाल केंद्रित कक्षा का सृजन कैसे किया जा सकता है? चार ऑप्शन आपके सामने ये है। Providing timely feedback to learner about their performance, discouraging question and keeping learner passive. Discourage तो कभी भी नहीं करना है, तो ये तो पहले ही गलत हो जाएगा। Providing frequent test and keeping learner in intermediate state of fear, उनको हमेशा डर के भाव में बिठा देना, ये भी गलत है। या प्रमोटिंग कंपटीशन बिटवीन लर्नर, हमें भी कभी भी प्रमोट नहीं, लर्नर के बीच में कभी भी कंपटीशन नहीं कराना है। उससे क्या होगा कि बच्चों के, बच्चों में, अ, गलत नेगेटिव भावनाएं पैदा हो जाती है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, यानी कि उनके बीच में उनको टाइमली फीडबैक उनको प्रोवाइड करा दे, कराते रहना।
अब एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है, father of child centred education जो है वो कौन है? Father of child centred education, तो दोस्तों उनका नाम है, आप उनका नाम है Jean Jack Jean Jack Jean Jack Rousseau, Jean Jack Rousseau. और इंडिया के जो इंडिया के जो फादर ऑफ चाइल्ड सेंटर्ड जो है वो कौन है इंडिया के? इंडिया के है गिजू भाई, गिजू भाई बड़ेगा, गिजू भाई बड़ेगा, ये है इंडिया के। और एक चीज़ और, जब चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन होता है तो उससे क्या होता है, फ्रीडम आती है बच्चों के अंदर, सेल्फ एक्टिविटीज़ कर पाता है वो बच्चों, और प्रोसेस ऑफ स्पॉन्टेनियस डेवलपमेंट कर पाता है, यानी कि स्पॉन्टेनियस डेवलपमेंट उसका कंटिन्यूस होता रहता है, लगातार उसका डेवलपमेंट होता रहता है। जब भी हम बच्चों को क्या करते हैं, बाल केंद्रित कर देते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड कर देते हैं, और होना ही ये चाहिए। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन, इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन में, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2022 पर्पसेस, शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या प्रस्तावित करती है? अब देखते हैं क्या है। Reducing in context of school curriculum. दोस्तों जो एन ई पी जो 2020 आई है उसमें स्कूल करिकुलम को रिड्यूस किया गया है, तो ये बिल्कुल ठीक है, पहला वाला स्टेटमेंट तो बिल्कुल ठीक है। Increase flexibility of school curriculum, school में फ्लेक्सिबिलिटी दी गई, करिकुलम में फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड कराई गई है, तो ये भी ठीक है आपका। और चौथ तीसरा स्टेटमेंट है एम्फेसाइज ऑन रोट लर्निंग, यानी कि रट्टाफिकेशन को बढ़ावा देना, ये तो कभी भी नहीं बोला गया है तो और ना ही ये पहले कभी भी बोला गया था, तो ये तो गलत हो जाना है। और चौथा स्टेटमेंट है एम्फेसाइज ऑन क्रिटिकल थिंकिंग, तो क्रिटिकल थिंकिंग पे भी एम्फेसाइज जोर दिया गया है, तो पहला, दूसरा और चौथा सही है, और पहला, दूसरा और चौथा जो मिल पा रहा है वो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिल पा रहा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही हो जाना है। दोस्तों ये थे हमारे टोटल थर्टी क्वेश्चन जो CDP के पेपर वन 21 दिसंबर 2021 को ऑनलाइन पेपर में पूछे गए। आई होप आपको ये समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर अपना डाउट पूछ सकते हैं, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको लगातार मिलती रहें। अपने दोस्तों में हमारा चैनल शेयर करना ना भूलें। वीडियो में लगातार बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।